श्री राम। आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं गीता प्रेस गोरखपुर कल्याण से प्रकाशित सच्ची कथाएँ। कथा का शीर्षक है माँ वैष्णो देवी की कृपा की अनुभूति। भक्तों, ये सत्य कथाएँ होती हैं और अनुभव की कथाएँ होती हैं, अनुभव की कथाएँ होती हैं और कृपया इस तरह की कथाएँ सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सन 2010 ईस्वी की बात है, मेरी पत्नी और मैं वैष्णो वैष्णो देवी के दर्शन के लिए दिल्ली से रेल द्वारा कटरा गए। मेरी पत्नी अस्थमा रोग से ग्रस्त थी, जिसके कारण वे एक किलोमीटर भी पैदल नहीं चल सकती थी। बाण गंगा में स्नान करने के बाद मैंने अपनी पत्नी से खच्चर पर बैठकर चढ़ाई करने के लिए कहा। तब मेरी पत्नी ने कहा, माता रानी को मुझे बुलाना होगा तो वे पैदल ही बुला लेंगी। मैं माता रानी के दर्शन के लिए पैदल ही जाऊंगी और वे जय माता दी कहती हुई चढ़ाई चढ़ने लगी। स्वाभाविक कि पति को पता था कि इसको अस्थमा की बीमारी है तो पैदल क्यों जाए, लेकिन उनकी श्रद्धा बहुत थी, बोली नहीं मैं पैदल ही जाऊंगी। जब हम भवन से केवल दो किलोमीटर दूर रह गए थे तो हमें पश्चिम बिहार दिल्ली के किसी कॉलेज के लड़के लड़कियों का एक ग्रुप मिला। उनमें से एक लड़की ने आकर मेरी पत्नी से कहा, आंटी आपको चलने में बहुत परेशानी हो रही है, अब नहीं होगी, आप मेरे कंधे पर हाथ रखकर मेरे सहारे चलो। मेरी पत्नी ने मना किया। अब हम भवन के पास आ ही गए, परंतु लड़की नहीं मानी और अपने कंधे पर पत्नी का हाथ रखा कर चलने लगी। उसके साथ से एक लड़के ने मेरा बैग पकड़ लिया और मुझसे पूछा, अंकल जी आप कितने सदस्य हैं? मैंने बताया हम तो केवल दो ही सदस्य हैं। तो उसने कहा आप हमारे साथ ही दर्शन करना, क्योंकि मेरे पास इक्कीस सदस्यों का डिफेंस का पास है और हम केवल पंद्रह सदस्य हैं और मैं दो मिलाकर केवल सत्रह हुए। ऊपर जाकर माता जी के दर्शन करने से पहले स्नान करना आवश्यक होता है। हम दोनों ने जल्दी से स्नान कर लिया, मगर वे लोग कुछ लोग स्नान करके गए हुए थे तथा कुछ बैठे गपशप कर रहे थे। इतने में एक अजनबी आदमी मेरे पास आया और मुझसे पूछा कि क्या मैंने माता रानी के दर्शन कर लिए हैं? मेरे इनकार करने पर उसने कहा मेरे पास वीआईपी पास है, आप कितने आदमी हैं? मैंने कहा हम दो आदमी हैं। तो उसने कहा ये पास भी दो सदस्यों का ही है। अब मैं उस लड़के की तरफ देखने लगा जो मेरा बैग लेकर गया था। उसने लड़के ने कहा अंकल जी जाओ, आपके लिए माता रानी ने वीआईपी पास भेजा है। मैंने उस आदमी से पास ले लिया और वीआईपी गेट के अंदर से जाकर माता रानी वैष्णो देवी जी के दर्शन किए और माता जी के पास माता जी को पास के लिए धन्यवाद किया, क्योंकि वैसे तो बहुत लाइन लगानी पड़ती और उनकी तबीयत भी खराब थी। अब आप सोचिए, जो अस्थमा का मरीज एक किलोमीटर पैदल नहीं चल सकता, उसने बारह किलोमीटर चढ़ाई कैसे की? फिर माता रानी ने उसके लिए वीआईपी पास भेजा। ये माता जी की अपनी संतान पर हुई कृपा अनुभूति नहीं है तो क्या? क्योंकि जैसी हमारी श्रद्धा होती वैसी भगवान हमारी सहायता करते हैं। भक्तों, ये बिल्कुल सत्य कथा है। जय माता दी।